Ayesha Khan ने भाई पता नहीं क्या किस्मत पाई है। जो भी चीज़ करती है ना, वो चीज़ जो है Ayesha Khan के विपरीत ही चली जाती है, उल्टा ही चली जाती है। जैसे अब Ayesha Khan ने जो है लड़कियों को मोटिवेट करने के लिए कुछ बातें बोली। अपने इंस्टाग्राम पे जो है एक स्टोरी डाली है जहाँ पर जैसे कि लड़कियों को पिंपल हो जाते हैं, लड़कों को भी होते हैं, पिंपल हो जाते हैं, दाग हो जाते हैं, एक्ने हो जाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा टेंशन ले लेती हैं लड़कियां कि भाई हमारा फेस ख़राब हो गया, हमें घर पे ही बैठना है, नहीं जाना। होती हैं कुछ लड़कियां, और कुछ लड़की जो बेधड़क जो है वो चली जाती हैं, कुछ लड़कियां ऐसी होती हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों को जो है मोटिवेट करने के लिए सामने आ गई Ayesha Khan. Ayesha Khan ने बोला कि don't worry, ये जो सब चीज़ें जो है वो होती रहती हैं। एक्ने आया कोई बात नहीं, पिंपल्स आया कोई बात नहीं, पता है ये सब चीज़ें आने के बाद जो है घर में बैठने का मन करता है, बाहर जाने का मन नहीं करता, पार्टी में जाने का मन नहीं करता, अपनी फेवरेट ड्रेस पहनने का मन नहीं करता है। कोई बात नहीं, ये समय के साथ और सही ट्रीटमेंट के साथ ये ठीक हो जाता है। तो ये चीज़ें जैसे कि पिंपल बहुत ज़्यादा पिंपल्स वगैरह आ चुके हैं Ayesha Khan के फेस पे, तो लोगों ने बोलना शुरू कर दिया कि अभी कुछ दिन पहले जो है तुमने एक इन्हीं सब चीज़ों के ऊपर एक वीडियो डाली थी, जो है पेड वीडियोज़ जो कि ट्रीटमेंट के लिए लेके, कि एक हफ्ते में तुम्हारा एक्ने जो है वो ठीक हो गया। तब भी तुम इतने ज़्यादा ट्रोल हुई थी, उसी वक्त वे वीडियो की, फिर उसी वक्त जो है तुमने मेकअप किया और दिखाया कि हाँ भाई ये गायब हो गया। या तो तुम मतलब कि सही प्रोडक्ट अपने फैंस को दो कि जो तुम्हारे हेटर्स भी हैं, अगर एक्चुअली में वो तुम्हें तुम्हारे ऊपर ट्रस्ट करके अगर वो देखते भी हैं, अगर वो प्रोडक्ट लेते भी हैं, तो वो अगर प्रोडक्ट उनको सही लगता है तो वो कहीं ना कहीं तुम्हारे ऊपर ट्रस्ट करके तुम्हें प्यार कर सकते हैं। पर ये चीज़ें जो है, अब तुम ये सब चीज़ें बोल रही हो तो ये सब चीज़ें तुम झूठ बोलती हो, जो सिर्फ तुम पैसे के लिए करती हो, तो ये मोटिवेट करने का तुम्हारा क्या मतलब बनता है? ये तो सब चीज़ें होती ही हैं, सब लोगों को पता है, बट जो तुम पैसे के लिए करती हो, जो तुम पैसों के लिए झूठ बोलती हो कि हाँ भाई इस प्रोडक्ट से जो है वो ठीक हो जाएगा, तो वो प्रोडक्ट पहले तुम खुद लगा के जो है अपने आप को ठीक करो, फिर जाके दूसरों को मोटिवेट करो। इस तरीके की जो है बातें अब Ayesha Khan के बारे में लोग कर रहे हैं। Ayesha Khan गई थी मोटिवेट करने, खुद हो गई ट्रोल।